प्रचनट जीत के बाद कॉंग्रिस पार्टी में लगातार हलचल मची हुई है। इसके लावा उन्होंने नया प्रदीश अधिक्ष बनाने पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। प्रदीश प्रदीश बन सकता है। प्रदीश बन सकता है। मेरे को जिम्मेदारी पार्टी देगी देगा कोई देगा कोई लेकिन अगर पार्टी देगी तो मेरे को कोई दिक्कत में मैं सारी उमर पार्टी ये दिये ही है और मैंने तो पार्टी में ही रहना है ऐसा नेता नहीं होना चाहिए जो सिर्फ एक नेता की बात करे मैं कहता हू हो और दूसरी बात यह है आप सबी नेताओं का मान समान करो लेकिन पार्टी से उपर जा के लिए पार्टी की कोश्ट पे नहीं करना है संगठन का काम है हमारे पास पांच साल है अगर हाई कुमांड चाहेगी तो हम मैं तो करता हूँ भी एक जामपल के तो मैं तो मेरे को दे तो तीन साल के लिए बाद में अगर जो एलेक्शन के लिए वोटों के लिए चेरा बनाना होगा बना लिए अगर तीन साल में पहले पार्टी को त्यार तो कर दो ग्राउंड लाइवल पे जो हमने खोया है पहले उसको प्राप्ट करो बड़ी बड़ी रेलियां मीटिंगे करने ही जरू ठीनी है पहले अपने वर्क्रों को अपने साथ्मियों को विश्वास दिलाओ कि हम हैं हमने एलेक्शन लड़ा कोई PCC थी नी हार की aimкое जिम्मेदारी कोई मिटे एक हार कि अराने वालों की थोड़ी है क्योंकि वह कहें घर गए थे आर गया यही कि दिक्कत है त्छ खुल केबात ही नहीं हो थी आज णनना जाना कीぎ वही शम्षेर सिंग गोगी ने मीबिए के सवाल पर प्रदेश में कॉंग्रिस की हार का जिक्र करते वे कहा कि पहले किरन चौधरी ने पार्टी छोड़ी तो कितना बड़ा नुपसान हुआ पार्टी हाइकमान और हर्याना लीडर्शिप को भी अपने कारे कलापों पर विचार करना चाहिए अगर एक एक करके इस सभी लीडर जाते रहे तो पार्टी में कौन बचेगा? शमशेट सिंगोगी का कहना है कि कॉंग्रिस ने ग्राउंड लेवल पर बहुत कुछ खो दिया है पहले जो खोया है उसे हासिल करना जरूरी है चुनाव की दोरान बड़ी-बड़ी रहलिया करने की जरूरत नहीं है हाइकमान जिसे ठीक समझे उससे प्रदेश अद्धक्ष बना सकता है साथी उन्होंने ये भी कहा कि कॉंग्रिस प्रदेश अद्धक्ष उससे ही बनाना चाहिए जो बिना विधायकों के मुख्यमंत्री ना बनकर पार्टी को मस्बूत करें करनाल से ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब के स्ट्री टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद